नमस्कार बच्चों, मैं प्रियंका माथुर Rajasthan सरकार और वेदांता के सी एस आर इनिशिएटिव कक्षा में आप सभी का स्वागत करती हूं और हमारे टेक्निकल पार्टनर है मिशन ज्ञान। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा आठ की गणित और हमने शुरू किया है अध्याय तीन चतुर्भुजों को समझना। इससे पिछले वीडियो में हम प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन के प्रश्न हल कर चुके हैं और आज हम हल करेंगे प्रश्नावली तीन पॉइंट चार के प्रश्न। उससे पहले हम समझते हैं कुछ विशिष्ट समांतर चतुर्भुज। अब आपको नाम से ही पता है कि समांतर चतुर्भुज तो हैं ही, परंतु इनमें कुछ अलग से ही विशेषताएं हैं जिनके कारण इनका नाम कुछ अलग हो गया है। तो देखते हैं पहला समचतुर्भुज। अब देखिए ये समचतुर्भुज है तो ये समांतर चतुर्भुज तो है ही, इसके अतिरिक्त इसमें क्या विशेषताएं हैं वो हम देखते हैं। समांतर चतुर्भुज के इसके अंदर सभी गुण होंगे क्योंकि ये समांतर चतुर्भुज है। सभी भुजाएं बराबर होती हैं। समांतर चतुर्भुज में हमने पढ़ा है कि सम्मुख भुजाएं बराबर होती है, परंतु इसमें ये अलग से विशेषता है कि इसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं। विकर्ण परस्पर लंब होते हैं। समांतर चतुर्भुज में हमने देखा कि विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं और इसके अंदर विकर्णों में एक और विशेषता है कि विकर्ण एक दूसरे को लंबवत काटते हैं। लंबवत मतलब ये जैसे यहाँ काटा तो यहाँ जो कोण बनेगा वो कितने डिग्री के होंगे, सारे चारों कोण नब्बे नब्बे डिग्री, मतलब समकोण पर एक दूसरे को काटते हैं तो परस्पर लंबवत होते हैं। तो क्लियर हुआ समचतुर्भुज क्या हुआ? समचतुर्भुज समांतर चतुर्भुज तो है ही, परंतु इसमें और क्या विशेषताएं हैं कि इसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं और विकर्ण परस्पर लंबवत होते हैं। क्लियर। दूसरा है आयत। आप पढ़ चुके हैं आयत, ये बनाया है एक आयत। आयत में क्या पढ़ते हैं हम कि सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। क्लियर। तो ये भी एक समांतर चतुर्भुज है, तो समांतर चतुर्भुज के तो सभी गुण होंगे ही। इसके अतिरिक्त क्या है, सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। इसमें प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री का या समकोण होता है। पढ़, आप पढ़ चुके हैं प्रत्येक कोण आयत का कितने डिग्री का होता है, नब्बे डिग्री का होता है। और इसके विकर्ण बराबर माप के होते हैं। ये वाला विकर्ण और ये वाला विकर्ण लंबाई में बराबर होता है। ये क्लियर हुआ आयत। तो आयत में अतिरिक्त क्या विशेषता हुई कि जो इसके विकर्ण हैं बराबर होंगे और इसका प्रत्येक कोण समकोण होगा। क्लियर। तीसरा, तीसरा हम पढ़ेंगे वर्ग। देखिए वर्ग में क्या हुआ, वर्ग आप जानते हैं वर्ग की चारों भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। वर्ग में चारों कोण समकोण होते हैं और विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं। ये विशेषता अभी हमने किस में पढ़ी, समचतुर्भुज में, कि विकर्ण परस्पर लंब पर काटते हैं या समकोण पर काटते हैं। तो वही विशेषता इसमें भी है, विकर्ण परस्पर समकोण पर काटते हैं और इसमें चारों भुजाएं बराबर होती हैं और चारों कोण समकोण होते हैं। तो वर्ग क्या है, एक समांतर चतुर्भुज भी है, एक समचतुर्भुज भी है और आयत भी है।
ऐसा क्यों है? तो आयत में क्या विशेषता होती है? सम्मुख भुजाएँ बराबर है तो इसमें तो चारों भुजाएँ बराबर है। आयत में हमने पढ़ा चारों कोण समकोण है तो इसमें भी है। और क्या पढ़ा? विकर्ण बराबर हैं तो इसके विकर्ण भी बराबर होते हैं। ये समचतुर्भुज भी है। क्यों है? क्योंकि समचतुर्भुज में विकर्ण परस्पर लंबवत एक दूसरे को काटते हैं तो यहाँ पर भी एक दूसरे पर लंब है विकर्ण। और समचतुर्भुज की चारों भुजाएँ बराबर हैं तो वर्ग की भी चारों भुजाएँ बराबर हैं। और ये समांतर चतुर्भुज तो है ही, क्योंकि हमारा टॉपिक क्या है? कुछ विशिष्ट समांतर चतुर्भुज। क्लियर? और क्या लिखा है? भुजाएँ बराबर होती हैं, विकर्ण परस्पर लंब तथा बराबर होते हैं। एक दूसरे पर 90 डिग्री, एक दूसरे पर 90 डिग्री के कोण पर काटते हैं और बराबर भी होते हैं इसके विकर्ण। सभी कोण कौन से डिग्री के हैं? 90 डिग्री के हैं या समकोण हैं। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ है वर्ग की। क्लियर हुआ? ये तीन समझ में आए, समचतुर्भुज, आयत और वर्ग। अब इस पर आधारित हम प्रश्नावली के उदाहरण हल करेंगे। तो उदाहरण नंबर सातवां क्या दिया है देखिए, आर आई सी ई एक समचतुर्भुज है। अभी हमने पढ़ा समचतुर्भुज, तो ये आर आई सी ई एक समचतुर्भुज दिया गया है। एक्स, वाई तथा जेड के मान आपको ज्ञात करने हैं। ये वाई, ये एक्स और ये जेड के मान आपको ज्ञात करने हैं और अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। तो देखिए इसका हल यहाँ पर क्या दिया गया है, ओ आर, ओ आर बराबर वाई बराबर होगा ये ओ सी। ऐसा क्यों होगा? समचतुर्भुज में क्या होता है, विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि समचतुर्भुज क्या है, एक समांतर चतुर्भुज ही है और समांतर चतुर्भुज की प्रॉपर्टी हम पढ़ चुके हैं कि विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं। तो क्या लिख देंगे, विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। क्लियर? अब ये विकर्ण किसके, समचतुर्भुज में, समचतुर्भुज में विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, इसलिए ओ आर बराबर वाई बराबर ओ सी या वाई बराबर क्या हो गया, ओ सी का मान आपको दे रखा है बारह, तो ओ आर का मान भी कितना आ गया, बारह सेंटीमीटर। क्लियर हुआ? नेक्स्ट, तथा ओ ई बराबर क्या है ये? X बराबर होगा ओ आई के। क्यों होगा? समचतुर्भुज में विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। क्लियर हुआ? अब देखिए, या x बराबर ओ आई का मान आपको कितना दे रखा है? ओ आई पाँच दिया है तो x का मान भी कितना आ गया? पाँच सेंटीमीटर। क्लियर हुआ? नेक्स्ट आए आई आर का मान दिया है z एवं आई आर बराबर z। ये किसके बराबर होगा? अभी हमने पढ़ा समचतुर्भुज की चारों भुजाएँ क्या होती हैं? बराबर होती है। आपको एक भुजा तेरह दी गई है तो ये जो पूछी गई है z, वह भी कितनी होगी? तेरह। तो ये क्या लिख देंगे? Z बराबर आर ई या z बराबर तेरह सेंटीमीटर। क्लियर हुआ? तो कोई भी प्रश्न दिया गया है तो आपको ये देखना है कि उस आकृति का क्या नाम दिया गया है, तो उसकी प्रॉपर्टीज़ आपको पता ही हैं, उनको यूज़ लेते हुए प्रश्न हल करना है। क्लियर? नेक्स्ट उदाहरण नंबर आठवां, देखिए क्या दिया गया है। आर ई एन टी एक आयत है, आर ई एन टी एक आयत है, इसके विकर्ण एक दूसरे को ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। ये इसका विकर्ण, ये दूसरा विकर्ण, ये ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। X का मान ज्ञात करना है आपको, ये x दिए गए हैं। यदि ओ आर, ओ आर बराबर टू एक्स प्लस फोर और ओ टी बराबर थ्री एक्स प्लस वन है, तो आपको x का मान ज्ञात करना है। अब आपको कौन सी आकृति दी गई है यहाँ पर? आयत। आयत में हमने क्या पढ़ा? इसके विकर्ण बराबर होते हैं, तो विकर्णों का जो आधा है, तो इसकी आधा भाग है वह भी क्या होंगे? बराबर होंगे। एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं विकर्ण, तो इस विकर्ण का ये आधा भाग, इस विकर्ण का ये आधा भाग भी आपस में क्या होंगे? बराबर होंगे। तो देखिए हल, विकर्ण का नाम क्या है? टी ई बराबर एन आर। क्यों लिखेंगे? आयत के विकर्ण, आयत के विकर्ण बराबर होते हैं, अतः इनके आधे भी बराबर होंगे। क्लियर? आधे क्या हैं इनके? इसका आधा ओ आर, इसलिए ओ आर बराबर हो जाएगा ओ टी के। ओ टी समझ में आया? अब ओ आर का मान आपको दिया गया है टू एक्स प्लस फोर, तो यहाँ लिख देंगे ओ आर की जगह टू एक्स प्लस फोर बराबर O T, O T three x plus one, three x plus one. पक्षांतर, ये समीकरण बन गई है कि इसको हल करना आता है आपको, चर भाग एक तरफ अचर भाग दूसरी तरफ, पक्षांतरण करेंगे या टू एक्स यहीं रखा, थ्री एक्स का पक्षांतरण किया तो चिन्ह बदल गया माइनस थ्री एक्स, पहले से वहाँ क्या पड़ा है, वन पड़ा ही है, प्लस फोर उधर चला गया तो हो गया माइनस फोर। या बड़े का चिन्ह आता है, two x minus three x करना है, थ्री बड़ा है जिसका चिन्ह ऋणात्मक है तो उत्तर आएगा माइनस एक्स। उसी तरह यहाँ भी चार बड़ा है जिसका चिन्ह ऋणात्मक है तो उत्तर आएगा माइनस तीन। दोनों तरफ से माइनस हट गया तो x का मान कितना प्राप्त हुआ, तीन, और x का ही मान आपको ज्ञात करना था। समझ में आया कैसे हुआ ये प्रश्न? तो अब हम शुरू करते हैं प्रश्नावली तीन पॉइंट चार, प्रश्न पहला। देखिए क्या दिया गया है, <clears throat> बताइए कथन सत्य है या असत्य। आपको जो भी कथन दिए गए हैं वो आपको बताना है कि वो सत्य है या असत्य है। तो देखिए पहला, सभी आयत वर्ग होते हैं, क्या ये सही है? तो ये गलत है, असत्य है। कैसे? देखिए ये एक आयत दिया गया है, क्या ये वर्ग हो सकता है? वर्ग की क्या प्रॉपर्टी होती है कि इसकी चारों भुजाएं बराबर होनी चाहिए, परंतु आयत में तो क्या होता है, सम्मुख भुजाएं बराबर होती है, तो आयत वर्ग नहीं हो सकता। तो सभी आयत वर्ग होते हैं, ये असत्य है। क्लियर? दूसरा पॉइंट देखिए, सभी समचतुर्भुज समांतर चतुर्भुज होते हैं, ये सत्य है। क्यों सत्य है? क्योंकि हमने पढ़ा समचतुर्भुज तो क्या है, समांतर चतुर्भुज का ही विशिष्ट रूप है, तो ये सत्य है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, सभी वर्ग समचतुर्भुज और आयत भी होते हैं, ये भी हमने पढ़ा। वर्ग क्या होते हैं, समांतर चतुर्भुज भी होते हैं, समचतुर्भुज भी हैं और आयत भी है, इसमें सभी के गुण मौजूद है। कैसे देखिए, ये एक वर्ग है, तो वर्ग में आमने सामने की भुजाएँ समांतर हैं और सम्मुख कोण बराबर हैं। सारे कोण इसके 90 डिग्री के हैं, सम्मुख कोण बराबर हैं, तो समांतर चतुर्भुज है। सम चतुर्भुज वाली प्रॉपर्टी में क्या है, इसमें चारों भुजाएँ बराबर हैं और इसके विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर प्रतिच्छेद करते हैं, तो ये समचतुर्भुज भी है। आयत की क्या गुण है कि इसमें चारों कोण 90 डिग्री के होते हैं और विकर्ण बराबर हैं। क्लियर? तो ये सभी वर्ग समचतुर्भुज भी हैं और आयत भी है, सत्य है ये। क्लियर? डी पॉइंट, सभी वर्ग समांतर चतुर्भुज नहीं होते हैं। देखिए, सभी वर्ग समांतर चतुर्भुज नहीं होते हैं, ये वर्ग है, पर हमने तो अभी पढ़ा कि वर्ग क्या है, विशिष्ट तरह का समांतर चतुर्भुज ही है। तो ये कथन कैसा है, असत्य कथन है। और कथन दिए गए हैं, देखिए, सभी पतंगे समचतुर्भुज होती हैं। देखिए कैसे, ये आकृति आप पढ़ चुके हैं। पतंग, इसमें क्या होता है, आसन्न भुजाओं के दो युग्म बराबर होते हैं, ये दो भुजाएँ बराबर और ये दो भुजाएँ बराबर। और समचतुर्भुज क्या होता है, इसमें तो चारों भुजाएँ क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। तो पतंगे समचतुर्भुज नहीं हो सकती, इसलिए ये असत्य कथन है। क्लियर? सभी समचतुर्भुज पतंग होते हैं, ये सही कथन है। क्यों है? क्योंकि इसमें क्या हुआ, दो आसन्न भुजाओं के दो युग्म बराबर होने चाहिए, तो ये इसके बराबर, ये इसके बराबर है। और विकर्ण कैसे होते हैं, एक दूसरे पर लंब होते हैं, तो इसके भी विकर्ण एक दूसरे पर लंब है, तो इसका मतलब समचतुर्भुज भी क्या है, एक पतंग ही है। तो सभी समचतुर्भुज पतंग होते हैं, ये कथन कैसा है, सत्य कथन है। क्लियर? नेक्स्ट, सभी समांतर चतुर्भुज समलंब होते हैं, ये बिल्कुल सही है, सत्य है। कैसे सत्य है? समांतर चतुर्भुज की प्रॉपर्टी क्या पढ़ी है हमने, आमने सामने की भुजाएँ क्या होती है, समांतर होती है। और समलंब के लिए क्या चाहिए, सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होना चाहिए। यहाँ तो दोनों युग्म समांतर हैं, इसलिए समांतर चतुर्भुज क्या है, समलंब होते हैं। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, सभी वर्ग समलंब होते हैं, ये भी सत्य कथन है। क्यों? क्योंकि वर्ग भी क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है, और समांतर चतुर्भुज जब समलंब है तो वर्ग भी क्या है, समलंब होगा ही। तो ये कथन भी क्या है, सत्य कथन है। क्लियर हुआ ये सब कैसे किए? तो आपको सबकी प्रॉपर्टीज याद होनी चाहिए, वर्ग, आयत, समांतर चतुर्भुज, सम चतुर्भुज। क्लियर? तो आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर टू, उन सभी चतुर्भुजों की पहचान कीजिए जिनमें क्या दिया है, चारों भुजाएँ बराबर लंबाई में हो। तो चारों भुजाएँ बराबर लंबाई में हो, ऐसा कौन सा चतुर्भुज होता है? ऐसा चतुर्भुज होता है वर्ग। और एक और हमने अभी पढ़ा सम चतुर्भुज। वर्ग की चारों भुजाएँ कैसी होती है? ये वर्ग, इसकी चारों भुजाएँ बराबर, और पढ़ा है हमने सम चतुर्भुज, तो इसकी भी क्या होती है, चारों भुजाओं की लंबाई बराबर होती है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? वर्ग और सम चतुर्भुज। क्लियर? चार समकोण मतलब चतुर्भुज के चारों कोण समकोण हो, ऐसे चतुर्भुजों के नाम बताइए। तो आपको पता है वर्ग और आयत दो ही चतुर्भुज ऐसे हैं जिसके चारों कोण कैसे होते हैं, समकोण। तो वर्ग और आयत के चारों कोण समकोण होते हैं। तो प्रश्न दूसरा समझ में आ गया, इजी है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तीसरा, बताइए कैसे एक वर्ग एक चतुर्भुज है। तो ये तो बहुत इजी प्रश्न है। चतुर्भुज है, चतुर्भुज के लिए क्या होना चाहिए? चार भुजाएँ होनी चाहिए। तो वर्ग में चार भुजाएँ होती है, इसलिए ये एक चतुर्भुज है। तो क्या लिखेंगे? एक वर्ग की चार भुजाएँ होती है, अतः ये एक चतुर्भुज है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, एक समांतर चतुर्भुज। अब समांतर चतुर्भुज के लिए क्या चाहिए? सम्मुख भुजाएँ समांतर होनी चाहिए, तो वर्ग में ऐसा होता है, इसलिए वर्ग क्या है? समांतर चतुर्भुज है। तो क्या लिखेंगे? एक वर्ग की सम्मुख भुजाओं का युग्म समांतर होता है, अतः यह एक समांतर चतुर्भुज भी है। क्लियर हुआ? तो कैसे बताया आपने वर्ग को चतुर्भुज और समांतर चतुर्भुज, ये आपको लिखना है। क्लियर? नेक्स्ट प्रश्न, इसी में पॉइंट दिया है आपको, एक वर्ग सम चतुर्भुज कैसे है ये आपको बताना है। तो समचतुर्भुज की प्रॉपर्टीज़ क्या थी? चारों भुजाएँ बराबर होनी चाहिए, तो वर्ग की चारों भुजाएँ बराबर होती है। विकर्ण परस्पर लंबवत होने चाहिए, तो वर्ग के विकर्ण भी परस्पर क्या होते हैं? लंबवत होते हैं। तो देखिए, एक वर्ग एक समांतर चतुर्भुज है जिसकी चारों भुजाएँ बराबर लंबाई की होती है, अतः ये एक समचतुर्भुज है। क्लियर? वर्ग क्या है? एक समांतर चतुर्भुज ही है, परंतु इसकी चारों भुजाएँ बराबर लंबाई की होती है, तो यह एक समचतुर्भुज है। क्लियर? एक वर्ग एक आयत है, ये कैसे? वर्ग में क्या होता है? चारों भुजाएँ बराबर लंबाई की होती है, तो आयत में क्या चाहिए होता है? सम्मुख भुजाएँ बराबर चाहिए, तो वो हो गई इसमें। और चारों कोण समकोण होने चाहिए, तो वर्ग में भी होते हैं। तो क्या लिख देंगे? एक वर्ग एक समांतर चतुर्भुज है जिसका प्रत्येक कोण समकोण है, अतः ये एक आयत है। ये प्रश्न समझ में आया आपको? वर्ग को कैसे आयत बताना है, कैसे समचतुर्भुज बताना है, समझ में आ गया? तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न नंबर चौथा। देखिए चौथे प्रश्न में क्या दिया गया है।
एक चतुर्भुज का नाम बताइए जिसके विकर्ण कैसे हों? एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। तो ये प्रॉपर्टी के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, ये किसकी है? समांतर चतुर्भुज की है कि विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। अब समांतर चतुर्भुज की ये प्रॉपर्टी है और हमने कुछ विशिष्ट समांतर चतुर्भुज भी पढ़े हैं जिनमें क्या-क्या पढ़ा है? समचतुर्भुज, आयत और वर्ग। तो इसमें चतुर्भुजों के नाम पूछें तो कौन-कौन से हो जाएंगे? समांतर चतुर्भुज, समचतुर्भुज, वर्ग और आयत। इन सब में ये प्रॉपर्टी होती है कि विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, एक दूसरे पर लंब समद्विभाजक होते हैं। तो ये भी अभी अभी हमने पढ़ा। समचतुर्भुज देखा ना अभी, ये समचतुर्भुज में विकर्ण एक दूसरे पर क्या है? लंबवत है। और वर्ग में भी ऐसा ही होता है, ये वर्ग, वर्ग में भी क्या होता है? लंबवत होते हैं। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? समचतुर्भुज या वर्ग, जिनमें क्या होता है? विकर्ण एक दूसरे पर लंब समद्विभाजक होते हैं। क्लियर? तीसरा, बराबर हो। विकर्ण कैसे हो? बराबर हो। तो ये किसकी प्रॉपर्टी है? वर्ग और आयत में क्या होता है? विकर्ण बराबर होते हैं। तो वर्ग और आयत ऐसे हैं जिसके विकर्ण क्या होते हैं? बराबर होते हैं। क्लियर हुआ ये वाला प्रश्न? अब चलते हैं अगले प्रश्न नंबर पांचवें पे। देखिए क्या दिया गया है, बताइए एक आयत उत्तल चतुर्भुज कैसे है। अब ये बताने के लिए आपको याद करना होगा, अभी हमने पढ़ा था उत्तल बहुभुज और अवतल बहुभुज, क्या प्रॉपर्टी पढ़ी थी हमने? पढ़ा था उत्तल बहुभुज के सभी अंतःकोण 180 डिग्री से कम होते हैं। और एक और पढ़ा था हमने कि उत्तल बहुभुज में विकर्ण का कोई भी भाग बहिर्भाग में स्थित नहीं होता है। तो देखिए, चूंकि आयत के प्रत्येक कोण का माप 180 डिग्री से कम होता है, हम देखते हैं कि आयत का प्रत्येक कोण तो क्या होता है? 90 डिग्री का होता है, और 90 डिग्री क्या है? 180 डिग्री से तो कम ही है। तो इसका प्रत्येक कोण 180 डिग्री से कम होता है। साथ ही आयत के दोनों विकर्ण पूरी तरह, इसका ये एक विकर्ण, ये दूसरा विकर्ण, दोनों क्या है? आयत के अंदर ही, अंतर अभ्यंतर ही स्थित है, बहिर्भाग में स्थित नहीं है। इसका मतलब ये क्या है? एक उत्तल चतुर्भुज है। क्लियर हुआ? उत्तल चतुर्भुज बताने के लिए आपको क्या बताना होगा? आपको बताना होगा कि अंतःकोण सभी 180 डिग्री से कम हो और विकर्ण का कोई भी भाग बहिर्भाग में स्थित न हो। क्लियर? तो चलते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न नंबर छठा। देखिए क्या दिया है, ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है। ए बी सी समकोण त्रिभुज दिया है, मतलब इसका एक कोण समकोण है, तो ये बी पे आपको समकोण बना हुआ है। आगे, और ओ समकोण की सम्मुख भुजा का मध्य बिंदु है। ये ओ सम्मुख भुजा का मध्य बिंदु है, इसका मतलब इसको दो बराबर भागों में बांट रहा है, तो ओ ए बराबर ओ सी आपको दिया गया है। बताइए कैसे ओ बिंदु ए बी सी से समान दूरी पर स्थित है। आपको क्या बताना है, ओ ए बी सी से समान दूरी पर स्थित है, मतलब ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी आपको बताना है। तो हमने क्या इसके अंदर रचना की है, देखिए बिंदुओं से चिन्हित अतिरिक्त भुजाएं आपकी सहायता के लिए खींची गई है। तो हमने इसके अंदर क्या रचना की कि ओ को डी तक इस प्रकार से बढ़ाया है कि ओ बी बराबर ओ डी हो। हमने रचना ही ऐसी करी है कि ओ बी किसके बराबर हो, ओ डी के बराबर हो। फिर जो पॉइंट प्राप्त हुआ डी, उसको ए से मिलाया और इस डी को सी से मिलाया, और इस प्रकार मिलाया कि हमको एक आयत प्राप्त हो जाए। क्लियर। अब देखिए ओ ए बराबर ओ सी तो दिया ही गया है, मध्य बिंदु है ये ए सी का ओ, और ओ बी बराबर ओ डी हमने रचना कैसे की है, तो हमको प्राप्त हुआ एक आयत। आयत की प्रॉपर्टी क्या होती है, इसके दोनों विकर्ण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया, ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी। देखिए कैसे लिखेंगे इसको, बी ओ को डी तक इस प्रकार बढ़ाइए कि बी ओ बराबर ओ डी हो। ये रचना ही हमने ऐसी कर ली कि बी ओ बराबर ओ डी है। ए डी और डी सी को मिलाइए, फिर जो पॉइंट प्राप्त हुआ डी उसको ए से भी मिलाया, उसको सी से भी मिला दिया। इस प्रकार प्राप्त ए बी सी डी एक आयत है। इस प्रकार हमको कौन सी आकृति प्राप्त हुई, ए बी सी डी आयत। इस आयत ए बी सी डी में इसके विकर्ण ए सी और बी डी बराबर हैं। आयत की प्रॉपर्टी है कि विकर्ण बराबर होंगे तथा एक दूसरे को ओ बिंदु पर काटते हैं और विकर्ण एक दूसरे को ओ बिंदु पर काट रहे हैं। अतः ओ ए बराबर ओ सी, ओ ए बराबर ओ सी तो दिया गया है, ओ बी बराबर ओ डी रचना से हो गया, परंतु ए सी बराबर बी डी क्यों, तो आयत के विकर्ण बराबर होते हैं। आयत के विकर्ण बराबर होते हैं। क्लियर। इसलिए, इसलिए हम क्या लिख सकते हैं, ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी। इन समीकरणों से क्या लिख सकते हैं, ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी। यही हमें प्रूव करना था कि बिंदु ओ ए बी सी से बराबर दूरी पर है। क्लियर हुआ ये वाला प्रश्न, प्रश्न नंबर छठा।
उम्मीद करती हूँ आपको ये सभी प्रश्न अच्छे से समझ में आए होंगे। ये अध्याय यहीं समाप्त होता है। अगले वीडियो में मिलते हैं हम अगले अध्याय के साथ। तब तक जुड़े रहिए। धन्यवाद।